नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल प्रोग्राम News Room. आपके साथ मैं हूं अर्शिता। आइए रुक कर लेते हैं मध्य प्रदेश की बड़ी खबरों की ओर। सबसे पहले आपको बता दें कि मध्य प्रदेश सरकार का मंत्रिमंडल विस्तार फिलहाल टल गया है। सीएम हाउस में बुधवार देर रात हुई बैठक में रीवा विधायक राजेंद्र शुक्ला और balaghat विधायक गौरीशंकर बिसेन को मंत्रिमंडल में शामिल करने पर सहमति बन गई है। बाकी के दो विधायकों के नाम पर अभी राय नहीं बनी है। मंत्रिमंडल में लोधी वर्ग के प्रतिनिधि को जगह दी जानी है। वहीं दलित या आदिवासी वर्ग से भी एक मंत्री बनाने पर मंथन चल रहा है। कैबिनेट विस्तार को लेकर गुरुवार सुबह केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव, बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के बीच करीब आधे घंटे तक बैठक चली। नामों पर सहमति बनती है तो मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण की तारीख और समय भी तय हो जाएगा। बात कर लेते हैं अगली खबर के बारे में, जहां महाकाल लोक के बाद अब मध्य प्रदेश में हनुमान लोक नजर आएगा। मध्य प्रदेश सरकार पूर्व सीएम Kamalnath के गढ़ छिंदवाड़ा में हनुमान लोक को आकार देने जा रही है। इसका निर्माण सौंसर के जाम सांवली में होगा। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड 314 करोड़ की लागत से करीब 30 एकड़ में इसका निर्माण करवा रहा है और इसकी आधारशिला मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने गुरुवार को रखी है। मुख्यमंत्री ने मध्य प्रदेश टूरिज्म विभाग के कार्यपालन यंत्री राजीव श्रीवास्तव को बताया कि हनुमान लोक के निर्माण की जिम्मेदारी एमके इंजीनियरिंग भोपाल को दी गई है और यह वही कंपनी है जो सलकनपुर धाम के विकास कार्य का काम देख रही है। उज्जैन के महाकाल लोक की तर्ज पर छह फेज में हनुमान लोक कॉरिडोर का काम होगा। फर्स्ट फेज में 35 करोड़ की लागत से एंट्रेंस प्लाजा से हनुमान लोक तक का काम किया जाएगा। बात कर लेते हैं अगली खबर के बारे में, जहां देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की परीक्षाओं में हो रही अनियमितताओं को लेकर भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन एनएसयूआई के कार्यकर्ता प्रदर्शन कर रहे हैं और छात्र संगठन के यह कार्यकर्ता शहर के अलग-अलग जगहों से एकत्रित होकर मधुमिलन चौराहे पर पहुंचे, जहां रैली की भीड़ के दौरान कार्यकर्ताओं ने एम्बुलेंस को रास्ता दिया। एनएसयूआई के ये कार्यकर्ता यूनिवर्सिटी कैंपस का घेराव करेंगे और इनका आरोप है कि एक से अधिक विषय पर एटीकेटी और सीईटी परीक्षाओं में धांधली की जा रही है। घेराव कार्यक्रम शुरू होने से समाप्ति तक कई रूट डायवर्ट किए जाएंगे और इस दौरान सभी तरह के आपातकालीन वाहन जैसे एम्बुलेंस एवं फायर ब्रिगेड सभी जगह से आवागमन कर सकेंगे। बात कर लेते हैं अगली खबर के बारे में, जहां इंदौर ने स्वच्छता में एक और उपलब्धि हासिल कर ली है। शहर की हवा भी अब देश में सबसे साफ है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में इंदौर को पहले स्थान पर रखा है। 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में इंदौर ने जो है 200 में से एक अंक हासिल किए हैं और आगरा दूसरे स्थान पर है, ठाणे तीसरे, वहीं श्रीनगर चौथे स्थान पर और भोपाल पांचवें स्थान पर रहा है। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स चार से पांच महीनों में सत्तर से नब्बे के बीच में रहा है। पीएम 10 जुलाई में साठ दशमलव सात माइक्रोग्राम था। वहीं तीन लाख से दस लाख आबादी वाले शहरों की श्रेणी में प्रदेश के सागर को एक सौ अठासी अंकों के साथ देश में दसवां स्थान मिला है। वहीं तीन लाख से कम आबादी वाले शहरों में देवास ने एक सौ अस्सी अंकों के साथ छठा स्थान प्राप्त किया है। वहीं जबलपुर तेरहवें और gwalior ने इकतालीसवां स्थान हासिल किया है। बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश के मौसम की, जहां मध्य प्रदेश में गुरुवार को रीवा, सागर और शहडोल संभाग और इनसे लगे जिलों में तेज बारिश हो सकती है। आपको बता दें कि भोपाल में सुबह फुहार पड़ी, वहीं नर्मदापुरम में भी बारिश हुई है। इंदौर, जबलपुर और उज्जैन में भी बूंदाबांदी का दौर जारी रहेगा। वहीं मौसम वैज्ञानिकों ने बताया है कि पिछले 24 घंटे में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन मध्य प्रदेश के उत्तरी हिस्से में एक्टिव था और यही सिस्टम कमजोर होकर आगे दक्षिण उत्तर प्रदेश की ओर बढ़ गया है और इसका असर अब gwalior, चंबल में रहेगा। अब यह सिस्टम और कमजोर पड़ जाएगा, इससे मौसम शुष्क पड़ जाएगा, जिससे मध्य प्रदेश में चमक के साथ आज कई जिलों में भारी बारिश की संभावना भी जताई गई है। इसके लिए ऑरेंज और येलो अलर्ट भी जारी किए गए हैं। वहीं डिंडोरी, छतरपुर, निवाड़ी में भी तेज बारिश का पूर्वानुमान जताया गया है। हालांकि बारिश की गतिविधि तीन से चार दिनों तक जारी रहना, जारी रहने वाली है। वहीं balaghat, दमोह, gwalior और दतिया, मुरैना में भी अति भारी बारिश के कारण गरज चमक के साथ बारिश की संभावना जताई जा रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही ताजा तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए आप MP News के साथ।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।